आज की कक्षा में हम समाज निर्माण में लैंगिक मुद्दों को समझेंगे और इसे कैसे समझेंगे, हम इसे प्रश्नों के द्वारा समझेंगे, क्योंकि आप चाइल्ड साइकोलॉजी पढ़ रहे हैं, आप बाल मनोविज्ञान पढ़ रहे हैं, तो ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण हो सकता है। यहाँ से आपके एग्जाम में सवाल बन सकते हैं। तो लैंगिक असमानता होता क्या है कि हमारे समाज में लड़का और लड़की को लेकर बहुत भेदभाव किया जाता है। हमारे मन में ऐसा डाला जाता है कि अगर भोजन बनाने का काम है, घर का काम है, तो वो महिलाओं के लिए है और जो बाहर का काम है वो पुरुष के लिए। तो ये सब क्या है, आपके लैंगिक असमानता के लक्षण है। साथ ही महिलाएं मैथ्स में वीक होती हैं, पुरुष स्ट्रांग होते हैं, और भी ऐसी बहुत सी चीजें हैं जो लैंगिक असमानता को प्रदर्शित करता है। चलिए प्रश्नों के द्वारा आज हम इस टॉपिक को समझने का प्रयास करेंगे। पहला प्रश्न आपके सामने, छात्र एवं छात्राओं के बीच लैंगिक प्रभावों को कम करने के लिए उपयुक्त उपाय हैं। क्या होता है कि कक्षा में आप देखेंगे लड़का अलग बैठते हैं, लड़की अलग बैठते हैं, मतलब उनके मन में आता है कि नहीं हमें दूर रहना है एक दूसरे से, आप लड़का हो हम लड़की हैं, हम साथ में नहीं बैठ सकते। तो ये सारी चीजें क्या है, निगेटिव इम्पैक्ट डालती हैं। तो इन सबको दूर करने के लिए क्या करेंगे, छात्राओं को छात्रों के समान अधिकार देना, बिल्कुल ये तो अच्छी बात है। अगर हम छात्र और छात्राओं को दोनों रूप से क्या करेंगे, समान अधिकार देंगे, दोनों को हम प्रॉपर क्या देंगे, एक मौका देंगे, एक अवसर देंगे, तो ये तो अच्छी बात है। दूसरा, छात्राओं को छात्रों के समान कार्य करने के समान अवसर उपलब्ध कराना, ये भी सही है, ये भी सही है। बिल्कुल अगर आप ऐसा करते हो तो आप लड़के हो मैं लड़की हूँ, इस तरह की भेदभाव नहीं आएगी। छात्राओं को छात्रों के समान शैक्षिक योग्यता की समानता उपलब्ध कराना। पहले जमाने में क्या होता था, महिलाओं को पढ़ने का कोई अधिकार नहीं था, उन्हें समाज में क्या होता था, एक बंधन होता था कि ना वो तो नौकरी कर सकती थी ना तो पढ़ाई कर सकती थी, क्योंकि ऐसा लगता था, समाज को ये लगता था कि नौकरी कामकाज के लिए तो पुरुष बनी है, पुरुष बने हुए हैं, लेकिन महिलाएं जो हैं वो घर के कामकाज के लिए, किंतु बाहर के कामकाज के लिए आपके पुरुष है। अगर कोई महिला किसी लड़के का कोई खेल खेलती है, अगर वो क्रिकेट खेलती है, बंटी खेलती है, आपका गिल्ली डंडा खेलती है, तो उसके लिए भी उसे टोका जाता है। तो ये सब क्या है, लैंगिक असमानता को प्रदर्शित करता है। तो इसी को कम करने के लिए देखिए हमने एक टॉपिक पढ़ा था समावेशी शिक्षा, जो बहुत महत्वपूर्ण है। तो समावेशी शिक्षा का भी उद्देश्य क्या है कि जो लैंगिक असमानता है ना उसे दूर करना, क्योंकि जो आपका समावेशी शिक्षा है वो क्या बोलता है, सभी के लिए समान शिक्षा। तो लैंगिक असमानता भी हमारे समावेशी शिक्षा का एक रूप है।
तो इसमें क्या बोला, तीनों पॉइंट पॉजिटिव हैं, तो हम क्या करेंगे, ऑप्शन डी पर जाएंगे, बिल्कुल ए बी सी और बिल्कुल करेक्ट है। अगर हम छात्र और छात्राओं को दोनों को समान रूप से अधिकार देंगे, दोनों को कार्य करने के लिए समान अवसर देंगे और दोनों की शैक्षिक योग्यता के लिए भी समान क्या करेंगे, हम उन्हें समान योग्यता उपलब्ध कराएंगे, तो ये सारी चीजें क्या है, छात्र छात्राओं में भेदभाव को कम करेगा, महिला और पुरुष के भेदभाव को कम करेगा, अर्थात लैंगिक असमानता को कम करेगा। अगला क्वेश्चन है आपका, विज्ञान के प्रयोगों में सामान्यतः, ध्यान दीजिएगा, इससे ना प्रश्न बनेंगे आपके, इसको पढ़ाने का उद्देश्य ये कि अगर आपके हॉस्टल वार्डन में ये सवाल आता है तो बिल्कुल आप लैंगिक असमानता को लेकर क्या करेंगे, हमेशा पॉजिटिव बातें करेंगे, आपको उनका सपोर्ट नहीं करना है, लैंगिक असमानता का कभी आपको क्या नहीं करना है, सहायता नहीं करना है या उसके पक्ष में कोई बातें नहीं करनी। हमेशा क्या करना है, हमें लैंगिक असमानता को दूर करने हेतु पॉजिटिव बातें करनी है। तो ध्यान दीजिएगा, विज्ञान के प्रयोगों में सामान्यतः लड़के उपकरणों का नियंत्रण अपने हाथों में लेते हैं और लड़कियां लड़कियों से आंकड़ों का रिकॉर्ड रखने के लिए अथवा बर्तनों को धोने के लिए कहा जाता है। यह प्रवृत्ति क्या दर्शाती है? निश्चित रूप से यह लैंगिक असमानता को दर्शाती है कि जितने भी लड़के हैं वो क्या करेंगे, वो उपकरणों पर नियंत्रण करेंगे, वो ध्यान रखेंगे, और लड़कियां क्या करेंगी, उन उपकरणों को धोएंगी। तो ये तो गलत बात है, असमानता ला रहे हैं। लड़कियां कमजोर होने के कारण ऐसे कार्य करना पसंद करती हैं जिनमें ऊर्जा की खपत कम हो। ये बहुत गलत बात है, सब निगेटिव बातें हैं। लड़कियां बेहतरीन अवलोकन करता होती हैं और बिना किसी गलती के आंकड़ों का रिकॉर्ड रखती हैं। क्या सिर्फ लड़कियां ही बेहतर अवलोकन करता होती हैं, लड़के नहीं होते हैं क्या? तो ये तो गलत बात है, ये भी गलत। पुरुष और स्त्री की रूढ़िबद्ध भूमिकाएं विद्यालय में भी होती है, ये तो सही बात है, बिल्कुल। पुरुष और स्त्री की रूढ़िबद्ध जो भूमिकाएं होती हैं वो विद्यालय में भी देखने को मिलती है। लड़के उपकरणों को ज्यादा कुशलता से संभाल सकते हैं क्योंकि वे इस प्रकार के कार्यों को करने में प्राकृतिक रूप से सक्षम होते हैं। बिल्कुल गलत बात है। हमारा जो स्ट्रक्चर है, हमारा सोच करने का तरीका, हमारा विचार करने का तरीका, तर्क करने का तरीका, ये सभी में क्या होता है, समानता पाया जाता है। तो ये तो बिल्कुल गलत बात है कि लड़के ही बस ये चीज कर सकते हैं, लड़कियां बस ये काम कर सकती हैं। तो आपका ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन हम तीसरे पे जाएंगे। बस समझना है आपको, ये आपके एग्जाम में ऐसे ही सवाल बनेंगे। विद्यालय में लैंगिक भेदभाव के कारण छात्राओं की मनोदशा पर पड़ने वाला प्रभाव है, कौन सा प्रभाव है? अब देखिए, अगर हम बच्चों के साथ लैंगिक भेदभाव पढ़ते हैं तो निश्चित रूप से उन पर क्या पड़ता है, बहुत ही निगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। तो हमें इस चीज का ध्यान रखना होगा।
साथ ही अगर आप हॉस्टल वार्डन, आप हॉस्टल वार्डन की पढ़ाई कर रहे हैं, हॉस्टल वार्डन बनने जा रहे हैं, तो ध्यान रखिएगा आप हॉस्टल में भी कभी भी लड़के और लड़कियों के बीच भेदभाव नहीं करेंगे। दोनों को ऐसा आप ट्रीट करिए कि दोनों को लगे कि नहीं हम समान हैं, हमारे काम समान हैं, ठीक। तो इस तरह की चीजें बच्चों को प्रोत्साहित करती है, लेकिन लैंगिक असमानता लोगों को तोड़ती है। देखिएगा पॉइंट में, ये विद्यालय में प्रसन्न रहती है। क्या सवाल है आपका? विद्यालय में लैंगिक भेदभाव के कारण छात्राओं की मनोदशा पर पड़ने वाला प्रभाव। ये विद्यालय में प्रसन्न रहेगी, क्या प्रसन्न रहेगी? नहीं रहेगी। आप भेदभाव करोगे, नहीं आप क्रिकेट नहीं खेल सकती हो क्योंकि आप लड़की हो, तो क्या इससे बच्चे प्रसन्न होंगे? नहीं होंगे। ये विद्यालय जाने से कतराती हैं, हाँ ये बिल्कुल सही बात है कि मनोदशा पर उनका निगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा, वो कतराने लगेंगे विद्यालय जाने से अगर आप लड़का लड़की में भेदभाव करोगे। पढ़ाई से उन्हें विरक्ति होने लगती है, होने लगती है। उनका शैक्षिक विकास बेहतर होता है, कहाँ से बेहतर होगा? और ये ये भी क्या है आपका निगेटिव पॉइंट है, विरक्ति होने लगती है। विरक्ति नहीं होती है उन्हें, वो क्यों बचेंगी पढ़ाई से? हमें क्या पूछा है? विद्यालय में लैंगिक भेदभाव के कारण छात्राओं की मनोदशा पर पड़ने वाला प्रभाव। तो विद्यालय जाने से ये कतराती हैं, ये भी सही बात है। पढ़ाई से उन्हें विरक्ति होने लगती है, ये भी एक हद तक सही बात है, लेकिन ज्यादा पॉजिटिव हमें ये वाला आंसर लग रहा है, तो हम आंसर सेकंड पे जाएंगे। ठीक, देखिए आपको ऑप्शन ऐसे देगा जिसमें दो आपको लगेगा कि या दोनों में ये तो जरूर होगा और ये भी होगा, तो उसमें से जो सबसे बेस्ट होगा आप वो आंसर टिक करिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, एक अच्छी पाठ्य पुस्तक खालिस्तान से बचाती है, किससे बचाती है? लैंगिक समानता, ये तो अच्छी बात है, निश्चित रूप से लैंगिक समानता, लैंगिक समानता से बचाती नहीं है, एक अच्छी पाठ्य पुस्तक लैंगिक असमानता से बचाती है, लैंगिक समानता तो अच्छी बात है। सामाजिक उत्तरदायित्व, बिल्कुल ये भी सही है। ठीक, लैंगिक पूर्वाग्रह, हमसे क्या सवाल पूछा है, ध्यान दीजिएगा कि अच्छी पुस्तकें हमें किससे बचाती है, तो निगेटिव चीजों से बचाएगी। यहाँ पर आपका ध्यान दीजिएगा, लैंगिक समानता तो अच्छा है, पॉजिटिव है, तो इस पर हम जाएंगे ही जाएंगे, बिल्कुल ये हमें बचाती नहीं है बल्कि इसका ज्ञान कराती है, और हमसे क्या पूछा है, बचाती है, तो हम यहाँ पर क्रॉस या रॉन्ग आंसर देखेंगे। सामाजिक उत्तरदायित्व ये भी सही आंसर है, तो हमें गलत आंसर ढूंढना है। लैंगिक पूर्वाग्रह ये निगेटिव आंसर है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, लैंगिक पूर्वाग्रह से बचाती है। लैंगिक संवेदनशीलता ये भी एक हद तक आपका क्या हो सकता था, लेकिन यहाँ पर ज्यादा क्या है आंसर आपका, लैंगिक पूर्वाग्रह। लैंगिक पूर्वाग्रह क्या है, जो हमारे दिमाग में सदियों से डाला जा रहा है, जो परंपरा ही चला आ रहा है। लैंगिक पूर्वाग्रह हमें क्या करता है, ऐसे सामाजिक तत्व में लाता है कि हम पुरानी पद्धति में चलते हैं कि नहीं लड़का ये नहीं कर सकता, लड़की ये नहीं कर सकती, दोनों के काम अलग हैं क्योंकि दोनों के जेंडर अलग है। तो ये क्या आपका लैंगिक पूर्वाग्रह है।
अगला सवाल, पुरुष स्त्रियों की अपेक्षा ज्यादा बुद्धिमान होते हैं, यह कथन सही हो सकता है क्या? नहीं, ये गलत है। लैंगिक पूर्वाग्रह को प्रदर्शित करता है, बिल्कुल सही। आप जहां पर बोल रहे हो ना कि पुरुष स्त्रियों की अपेक्षा ज्यादा बुद्धिमान होता है, वो लैंगिक पूर्वाग्रह को प्रदर्शित करता है, लैंगिक भेदभाव को प्रदर्शित करता है। तो यहाँ पर हमसे क्या पूछा है, यह कथन लैंगिक पूर्वाग्रह को प्रदर्शित करता है, तो आंसर आपका सेकंड होगा। फिर भी हम बाकी आंसर देख लेते हैं। बुद्धि के भिन्न भिन्न पक्षों के लिए सही है, तो ये तो पॉजिटिव हो गया, हमें निगेटिव देखना है। उपरोक्त सभी हो नहीं सकता है। आपसे सवाल किया है कि पुरुष स्त्रियों की अपेक्षा ज्यादा बुद्धिमान होते हैं, तो ये क्या है, लैंगिक पूर्वाग्रह है। ठीक है, हम परंपरा अभी भी हमारे समाज में ये बातें फैली हैं कि तुम लड़की हो लड़की की तरह रहो, और तुम लड़के हो कमाओ, तुम्हारा समाज में इसी से इज्जत बनेगा। तो ये सब बातें क्या है, निगेटिव हैं, लैंगिक पूर्वाग्रह को प्रदर्शित करता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, स्त्रियों का हस्तलेख पुरुषों की अपेक्षा अधिक अच्छा रहता है। मतलब स्त्रियों की जो हैंड राइटिंग होती है ना, वो पुरुषों की अपेक्षा ज्यादा अच्छा रहती है। फिर से लैंगिक पूर्वाग्रह की बात आ गई। और पुरुष गणित और एवं तर्क योग्यता में अधिक योग्य होते हैं, ऐसा है क्या? ये लिख कर आता है क्या कि हमारे बॉडी में ऐसा स्ट्रक्चर बना है कि पुरुष गणित और तर, गणित करने में और तर्क करने में योग्य होंगे और महिलाएं सिर्फ हैंड राइटिंग में अच्छी होंगी? तो ये गलत बातें हैं, ये सत्य पूर्णतः सत्य तो हो ही नहीं सकता। लैंगिक पूर्वाग्रह को दर्शाता है, तो आंसर क्या होगा, लैंगिक पूर्वाग्रह को दर्शाता है। प्रगतिशील चिंतन को दर्शाता है, नहीं। बौद्धिक योग्यता के संदर्भ में सत्य गलत, ये इतना बस याद रखिएगा, लैंगिक पूर्वाग्रह। और अगर आपका लैंगिक असमानता से प्रश्न आएगा तो लिख के ले लीजिएगा, लैंगिक पूर्वाग्रह से आएगा ही आएगा। तो आंसर हमेशा आपको दिमाग में रखना, रटना नहीं है, सिंपल सा है कि हमारे समाज में क्या है, लैंगिक पूर्वाग्रह फैला हुआ है, लोगों के दिमाग में निगेटिविटी भरी हुई है कि पुरुष अलग होता है, महिला अलग होती है। कार्यों के आधार पर आप कर सकते हैं, लेकिन उनके कार्य मतलब ऐसा नहीं है कि आप उनकी योग्यता को कंपेयर कर रहे हैं। कार्य मतलब ये अपनी रुचि के अनुसार कार्य करते हैं, आप उनकी योग्यता पे कंपेयर नहीं कर सकते हैं। दोनों ही अपने आप में बहुत योग्य होते हैं, दोनों की रुचियां अलग होती हैं, दोनों का कार्य क्षेत्र अपने अपने स्तर पर बेहतर होता है। बस बात यह है कि पुरुष क्या करना चाह रहा है, महिला क्या करना चाह रही है। कभी-कभी पुरुष का काम को महिला करना पसंद करती है और महिला के काम को पुरुष, तो दोनों में किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जा सकता। अगला क्वेश्चन है, लड़कियों को घर के कामकाज में अधिक ध्यान देने के लिए कहना चाहिए या कहना क्या दर्शाता है? प्रगतिशील चिंतन को दर्शाता है क्या? बच्चे इससे आगे बढ़ेंगे क्या? आप इस तरह की बातें करोगे कि आप घर की काम करो, आप ससुराल जाओगे तो क्या करोगे, सास ससुर को क्या दोगे, तो ये सब निगेटिव बातें हैं। ये किसको प्रदर्शित कर रहा है? रूढ़ी आपके रूढ़िबद्धता को प्रदर्शित कर रहा है। आपको ऑप्शन ना आंसर देख के ही समझ में आ रहा है। प्रगतिशील चिंतन तो हो ही नहीं सकता, ये पॉजिटिव आंसर है, हमसे निगेटिव पूछा है। आपका मनोवैज्ञानिक चिंतन नहीं हो सकता, मनोवैज्ञानिक प्रवृत्ति नहीं हो सकता, रूढ़िबद्धता, ये सब रूढ़िवादी बातें हैं। बोलते हैं ना ज्यादा रूढ़िवादी मत बनो, रूढ़िवादी मतलब फालतू बातें जो लोगों को क्या करती है, डैमेज करती है, जो एक महिला को डैमेज करती है, जो एक पुरुष को डैमेज करती है। कभी-कभी एक बात कहा जाता है ना, मर्द को दर्द नहीं होता, ठीक है, क्यों? मर्द मिट्टी का बना है, पत्थर का बना है, इंसान नहीं है क्या? उसे भी दर्द होता है। तो अगर कोई बच्चा, आप देखिएगा, अगर मैंने ये बात भी फिर पहले भी कहा था कि अगर कोई लड़का है, छोटा सा बच्चा है, अगर वो रो रहा है तो उसके पेरेंट्स या कोई भी उसे कैसे डांटता है, तुम लड़के हो, रो रहे हो, अच्छा लगता है क्या? तो ये सब बातें निगेटिव हैं, ऐसा नहीं है, वो बच्चा है, वो भी, उसमें भी आंसू है। लड़की लड़का क्या है, लड़की कमजोर नहीं होती अगर वो रो रही है तो, दोनों ही अपने आप में सक्षम है। और ये कहना गलत है कि मर्द को दर्द नहीं होता, महिलाएं कमजोर होती, गलत बात। दोनों ही इंसान हैं, दोनों को, दोनों के अंदर भावनाएं होती हैं, उदास होते हैं तो रो सकते हैं। और रही बात पुरुष मर्द को दर्द नहीं होता, तो एक चटाका लगाओ उसको और चींटी काटो, दर्द नहीं हुआ तो कहना तुरंत हाथ को ऐसे करेंगे अगर चींटी काटोगे तो। तो ये गलत बात है कि दर्द नहीं होता। वो होता क्या है कि बचपन से ही उनके दिमाग में डाल दिया जाता है कि मर्द को दर्द नहीं होता, तो वो बड़ा होते होते उसके दिमाग में ऐसे आ जाता है कि दर्द नहीं होता, दर्द नहीं होता, तो वो रोना भी चाहे, उसके दिल में इतनी सारी चीजें रहती हैं, घुटता रहता है, तो किसी से कहना चाहे, रोना चाहे तो चाहे के भी नहीं कर पाता। क्यों? क्योंकि उसके दिमाग में बैठा है कि नहीं, हम लड़के हैं, हमें दर्द नहीं होता, हम महिला थोड़ी ना है, महिलाएं होती हैं कमजोर, बोलते हैं ना उसको क्या लड़कियों की तरह रो रहे हो, तो ये उनके मन में आता कि नहीं, वो रो भी नहीं सकता है। तो हमारा जो समाज है, आसपास के लोग हैं, हमारे दिमाग में इस तरह का विचार ला देते हैं। तो ये सब क्या करता है, लैंगिक रूढ़िवादिता को प्रदर्शित करता है, लैंगिक पूर्वाग्रह को प्रदर्शित करता है, लैंगिक असमानता को प्रदर्शित करता है। तो ये अपने आप में एक महत्वपूर्ण विषय है। चलिए, छात्राओं से लैंगिक भेदभाव का प्रतिकूल प्रभाव निम्नलिखित में से किस पर पड़ता है? अगर हम छात्राओं के साथ लैंगिक भेदभाव कर रहे हैं तो उसका प्रतिकूल प्रभाव कैसे पड़ेगा? ध्यान दीजिएगा, उनके सामाजिक उत्थान पर बिल्कुल पड़ेगा ही, उनके सामाजिक दृष्टिकोण पर भी पड़ेगा, उनके शैक्षणिक विकास पर भी पड़ेगा। आप बच्चों के साथ किस तरह का व्यवहार करते हो उस पर ये असर होने लगता है। तो आंसर क्या होगा आपका? ए बी सी तीनों। निश्चित रूप से अगर आप बच्चों के साथ लैंगिक भेदभाव कर रहे हैं तो उनमें सामाजिक उत्थान पर भी, उनका समाज पर जो विकास हो रहा है, उनका जो सामाजिक विकास हो रहा है उस पर भी देखने को मिलता है, उनका जो शैक्षणिक विकास हो रहा है वो भी देखने को मिलता है, इवन सांस्कृतिक विकास पर भी आपके लैंगिक भेदभाव का असर देखने को मिलता है। तो इस पार्ट को, इस टॉपिक को क्वेश्चन करने का रीजन या उद्देश्य हमारा क्या है कि हम लैंगिक भेदभाव को समझ सके और उसे हम दूर कर सके। आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से एक टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
आप एक शिक्षक होने के नाते अपनी कक्षा की छात्राओं का शिक्षण कैसे करेंगे? कैसे करेंगे? कक्षा के छात्रों से अलग-अलग कर उन्हें छात्र के काम धंधों की जानकारी देना। ये तो गलत बात है ना कि आप एक शिक्षक हैं, अब आप क्या कर रहे हैं, छात्रों को अलग कर दोगे और क्या करोगे, उन्हें काम धंधों की जानकारी दोगे। ऐसे ही मैं बार-बार कह रही हूँ, अलग करना, ये सब करना, ये सब निगेटिव वर्ड है। आगे देखते हैं, छात्रों को सिलाई बुनाई के कार्यों में अधिक रुचि लेने के लिए सलाह देना। अरे दादा, उसका जिसमें इंटरेस्ट है वो उसमें रुचि लेगा, आप क्यों बार-बार उसको इस तरह की बातें कर रहे हैं? ये वास्तव में होता है, ये ऐसे स्टेटमेंट नहीं दिया है, ये क्लास में जो रियलिटी है ना, ये उसी की बातें होती हैं। चलिए, सभी छात्र व छात्राओं की समान रूप से शिक्षण व्यवस्था करना, हाँ ये अच्छा बात है, ये पॉजिटिव है कि आप सभी छात्र व छात्राओं का क्या करें, समान रूप से उनका शिक्षण व्यवस्था कर रहे हैं, तो ये एक अच्छी बात है। छात्राओं पर अवांछित टिप्पणी करके जिससे कि वे स्वयं को विशिष्ट ना समझे, ये गलत बात है कि आप कोई बच्चा अपने आप को विशिष्ट ना समझे इसलिए आप उन पर टिप्पणी कर रहे हैं, तो ये सब निगेटिव बात है। आपको पता है चाइल्ड साइकोलॉजी कितना अच्छा सब्जेक्ट है कि आप रियल लाइफ में कनेक्ट करते हुए इस सब्जेक्ट को कर सकते हैं। वास्तव में ये बहुत ही खूबसूरत सब्जेक्ट है। तो ये सभी छात्र व छात्राओं की समान रूप से शिक्षण व्यवस्था करना एक शिक्षक होने के नाते आप करेंगे। अगला क्वेश्चन, लैंगिक भेदभाव को दूर करने के लिए शिक्षा व्यवस्था में आवश्यक उपाय हैं। लैंगिक भेदभाव को दूर करने के लिए क्या किया जाएगा? छात्र छात्राओं के लिए असमान प्रावधान किया जाएगा, छात्र छात्राओं के लिए समान प्रावधान किया जाएगा, या छात्र छात्राओं के लिए विशिष्ट प्रावधान किया जाएगा, या इनमें से कोई नहीं। विशिष्ट प्रावधान नहीं किया जाएगा, आपके लिए असमान प्रावधान भी नहीं किया जाएगा। आपके लिए क्या प्रावधान किया जाएगा? छात्र छात्राओं के लिए समान प्रावधान किया जाएगा, जो छात्र अर्थात लड़का और छात्रा मीन्स लड़की, दोनों के लिए समान हो। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। छात्राओं के निजी संसार पर निम्नलिखित में से किसका प्रभाव पड़ता है? लैंगिक भेदभाव का, हाँ पड़ता है। सामाजिक मान्यताओं का बिल्कुल पड़ता है। परिवार में उनके स्थान का बिल्कुल पड़ता है। तो ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है आपके क्वेश्चन। तो केवल ए नहीं, केवल ए तो नहीं हो सकता, केवल बी और सी, बी और सी नहीं, केवल बी नहीं, तो आपका आंसर क्या होगा? ए बी सी तीनों, क्योंकि तीनों सही आंसर हैं आपके। अगला क्वेश्चन, भारत की 2011 की जनगणना में लिंग अनुपात 2001 की जनगणना के अनुसार 1927 से घटकर 914 ही रह गया है। इसका सर्वाधिक प्रमुख कारण निम्नलिखित में से क्या हो सकता है? अब देखिए, लिंग अनुपात 2001 की जनगणना के अनुसार 1927 से घटकर, पहले जो भेदभाव था वो उसकी संख्या कितनी थी? लैंगिक जो था आपका लिंग अनुपात वो 1927 था, लेकिन अब वो घटकर क्या हो गया है आपका मात्र नौ सौ चौदह हो गया है, नाइनटीन नाइन फोर्टीन हो गया है। तो क्या होगा आपका? बिल्कुल लैंगिक भेदभाव होगा, क्योंकि हमारा टॉपिक ही है लैंगिक असमानता। तो बस आपके इसी तरह के सवाल बनेंगे, ऐसे ही करते रहना है आप लोगों को। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा कारक लैंगिक भेदभाव उत्पन्न करता है? सामाजिक कारक भी करता है, सांस्कृतिक कारक भी करता है, आपका आर्थिक कारक भी करता है और आपका मनोवैज्ञानिक कारक भी करता है। जब ये चारों सही है तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? आंसर आपका फोर हो जाएगा। तो इसी तरह आपको क्या करना है, क्वेश्चन को समझना है। मैं बार बार कह रही हूँ कि बाल मनोविज्ञान को आपको रटना नहीं है, बल्कि समझते चलना है, ये ज्यादा बेहतर होगा। लैंगिक भेदभाव को दूर करने में एक शिक्षक की भूमिका हो सकती है। आप शिक्षक होने के नाते क्या करेंगे? वह लैंगिक मुद्दों से संबंधित रूढ़िबद्ध धारणाओं को हतोत्साहित करें। हाँ, ये थोड़ा सा लगा निगेटिव वर्ड है, रूढ़िबद्ध धारणाओं, लेकिन क्या बोला है, प्रोत्साहित नहीं बल्कि हतोत्साहित। तो अच्छी बात है, आप प्रोत्साहित नहीं कर रहे हैं बल्कि डांट रहे हैं कि जहां पर रूढ़िबद्ध धारणाएं हैं उस, उस पर आप रोक लगा रहे हैं, तो ये तो अच्छा है, पॉजिटिव है। वह लड़कों को कठिन कार्यों एवं लड़कियों को सरल कार्यों में लगाए, गलत बात है। वह लड़कों को समझाए कि उन्हें घरेलू कार्यों में संलग्न नहीं होना चाहिए। फिर मैं बोल रही हूँ निगेटिव बातें हैं, क्योंकि घरेलू कार्य लड़कियों के लिए ही उपयुक्त होती है, सब गलत बात है। उसे लड़कों को खेल कूद में रुचि रखने एवं लड़कियों को सिलाई बुनाई का काम सीखने के लिए प्रेरित करना चाहिए। क्या ये भी सही है? नहीं है, ये भी गलत है। अगला क्वेश्चन, एक विद्यालय में किसी अतिथि का आगमन होने वाला है। ध्यान दीजिएगा, एक विद्यालय में किसी अतिथि का आगमन होने वाला है। दसवीं कक्षा की एक लड़की विद्यालय में आए अतिथि का स्वागत करने की इच्छुक नहीं है। ठीक, मान लीजिए आपके विद्यालय में कोई अतिथि आए हैं और वो लड़की अतिथि का स्वागत करने के लिए इच्छुक नहीं है, जबकि उसी लड़की की कक्षा में पढ़ने वाला एक अन्य लड़का विद्यालय में आने वाले उस अतिथि का स्वागत करने के लिए इच्छुक है। लेकिन होता क्या है कि आपका जो आयोजक है, जिसने क्या किया, इस कार्यक्रम का आयोजन किया है, तो वो विद्यालय में आने वाले उस अतिथि को माता पिता माला पहनाने एवं उनकी आरती उतारने के लिए उस लड़की का चयन करते हैं, क्योंकि वह अत्यंत सुंदर एवं सुशील है। इस चयन में वह लड़के को रुचि एवं उत्साह की अवहेलना करते हैं। इस प्रकार का चयन क्या कहलाता है, क्या प्रदर्शित करता है? निश्चित रूप से लैंगिक असमानता को प्रदर्शित करता है, रूढ़िवादिता को प्रदर्शित करता है कि अगर ठीक है, अगर उस लड़की का इंटरेस्ट नहीं है तो आप उस लड़के पर क्या कहकर रोक लगा रहे हो कि नहीं ये लड़की का काम है, ये लड़की खूबसूरत है, ये सब निगेटिव बात है। अगर बच्चा तो बच्चा होता है, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो। आप देखते होंगे बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम 2006 में ना एक वर्ड यूज होता है, बालक।
बालक, इसमें बालक का अर्थ ना लड़का और लड़की दोनों के लिए किया गया है। देखिए ये समानता का सबसे बड़ा उदाहरण है, बालक में आपका लड़का भी आएगा और लड़की भी आएगी, तो इस तरह की चीजें हैं। ऑप्शन दिया है आपका, देखिएगा सही है क्योंकि सामान्यतः विद्यालय में अतिथि के स्वागत के लिए सुंदर लड़कियों का आयोजन प्रचलन, ये गलत बात है। हाँ, लेकिन वास्तव में होता यही है। आप देखिएगा जब भी कोई अतिथि आता है उसके लिए हमेशा लड़कियों को भेजा जाता है, तो ये तो गलत बात है। सही है क्योंकि लड़कों को सामान्यतः इस प्रकार के कार्यों में नहीं लगाया जाता है, गलत बात है ना, ये क्यों नहीं लगाया जाता, क्या बिगाड़े हैं लड़के लोग, उनका मन नहीं करता है क्या? सही नहीं है और ये लैंगिक रूढ़िबद्धता को दर्शाता है, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर है। सही नहीं है क्योंकि इससे लड़का एवं लड़की दोनों नाराज होते हैं, ये गलत बात है, ये नाराज होने वाली बात ही नहीं है, मुद्दे पर बात करते हैं। सही नहीं है क्योंकि ये लैंगिक रूढ़िबद्धता को दर्शाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से लैंगिक भेदभाव उत्पन्न करने वाला कारक कौन सा है? स्त्रियों में निम्न स्तर, मनोवैज्ञानिक कारक, लड़कियों का कम आयु में विवाह और उपरोक्त सभी। बिल्कुल ये तीनों कारण क्या है, लैंगिक भेदभाव उत्पन्न करने वाले कारक हैं। अगला क्वेश्चन, राज्य स्तर की एक एकल गायन प्रतियोगिता के लिए, एकल गायन प्रतियोगिता मतलब सिंगल, जब हम गाना गाते हैं ना, अकेले गाना गाते हैं, तो प्रतियोगिता के लिए विद्यार्थियों को तैयार करते समय एक विद्यालय लड़कियों को वरीयता, वरीयता देता है, वरीयता मीन्स महत्व देता है, इंपॉर्टेंस देता है। तो ये क्या प्रदर्शित करता है? आंख बंद करके लैंगिक पूर्वाग्रह लगा दीजिए, खत्म बात। चलिए, तो हमने आज क्या देखा, हमने प्रश्नों के माध्यम से लैंगिक असमानता को समझा, जो समाज में वास्तव में आप विद्यालय हो, यूनिवर्सिटी हो, कॉलेज हो या घर हो, वास्तव में ये बहुत व्यापक रूप से फैला हुआ है। तो आप अगर ये टॉपिक पढ़ रहे हैं तो कोशिश करिए कि आप लैंगिक असमानता को जितना हो सके अपने स्तर पर खत्म करें। आज के लिए इतना ही, कल मिलते हैं हम नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।